दोस्तों, आज की ये जो परवल की सब्ज़ी है, ये बनाने का स्टाइल जो है इतना अलग है और स्वाद में भी इतना डिफरेंट है कि आप लोग बोलेंगे पहले क्यों नहीं बताया। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं। जय जगन्नाथ, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Jhilly's Spice Box में। एक मसाला बनाएंगे जिसके लिए एक बड़ा चम्मच पोस्ता दाना, एक बड़ा चम्मच पीली सरसों, एक छोटी चम्मच काली सरसों और आधी छोटी चम्मच जीरा के साथ दो हरी मिर्च को थोड़ा सा पानी डाल के हम फाइन पेस्ट कर लेंगे। दोस्तों, ये जो सरसों वाला पेस्ट है इसको हमें थोड़ा टाइम रेस्ट के लिए रखना पड़ता है, इसीलिए मैंने मसाला पहले पीस लिया। अब चलते हैं हम परवल काट लेते हैं। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम परवल लिया है। तो परवल कैसे काटेंगे कि ऐसे ऊपर और नीचे का जो डंठल है उसको पहले काट लेंगे, फिर उसकी स्किन को ऐसे हम स्क्रैप कर लेंगे। स्क्रैप करने के बाद इसका छिलका निकालना है, लेकिन इसको अल्टरनेट शेप में ही निकालेंगे इस तरीके से। देखिए, एक एक सेंटीमीटर बीच में छोड़ के ऐसे निकालना है। और उसके बाद जिस जगह पे हमने छिलका निकाला है वहाँ पे ऐसे एक एक कट डालेंगे, जिससे क्या होगा, मसाला और जो ग्रेवी है उस परवल के अंदर जाएगा और स्वाद बहुत अच्छा आएगा। मैं और एक परवल को काट के उसी तरह आपको दिखा रही हूँ ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाएं। लेकिन ये चीज़ का ध्यान रखिए, परवल थोड़ा सा अगर ज़्यादा मतलब कड़ी बीज वाला ना हो तो बहुत अच्छा है। सारा काट के धो के अभी ले आई हूँ। मसाला पीस गया है, परवल भी कट के धुल गई है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी डाला, नमक स्वाद अनुसार डाल के पानी जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम ये परवल को डाल देंगे। बस एक उबाल आने तक इंतज़ार है। जब एक उबाल आ जाएगा, एक मिनट के लिए उबलने के बाद इसको हमें क्या करना है, परवल को पानी से निकाल लेना है। निकाल के एक स्ट्रेनर में रख लेंगे। इसको हमें पकाना नहीं है, बस हल्का सा गर्म पानी में, नमक वाले गर्म पानी में हल्का सा बस बॉयल हो जाए। ऐसे ही हम स्ट्रेनर में निकाल के अलग से रख देंगे। ये देखिए दोस्तों, अभी हमारी परवल जो है वो तैयार हो गया है। इसके साथ हम थोड़े से कटे हुए प्याज और थोड़े से कटे हुए लहसुन के साथ दो हरी मिर्च लेंगे। एक मिक्सिंग बॉल लेंगे, उसमें वो प्याज, लहसुन और हरी मिर्च को डाल देंगे। इसमें जो मसाला पेस्ट हम बनाए थे पोस्ता दाना और सरसों का, उसको भी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे मिक्सिंग जार को धो के। अब इसमें हम हल्दी डालेंगे और उसके साथ नमक डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर डालने से इस सब्ज़ी का कलर अच्छा नहीं आता, ये सफ़ेद सफ़ेद दिखता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं।
एक टिफ़िन लेंगे जिसमें क्या होगा, हम परवल जो उबाल के रखे थे उसको डाल देंगे। अब ऊपर से हम जो मसाला बना के रखे थे उस मसाले को हम डाल देंगे। दोस्तों, ये जो एक सब्जी है ये बहुत अनोखी सब्जी है, स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो बस इसको अभी थोड़ा सा हल्का ऐसे दबा देंगे। दबाने के बाद देखिए हरी मिर्च ऐसे दो मैंने डाला है, आप चाहें तो तीन चार भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसके ऊपर से अभी एक मोस्ट इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट जाएगा, वो है दूध। तो यहाँ पे एक चौथाई कप दूध डाल दिया और उसके ऊपर एक बड़ा चम्मच करीबन सरसों का तेल डाल दिया। डालने के बाद अभी हम इसको क्या करेंगे, हल्के हाथों से बस ऐसे ऊपर नीचे थोड़ा सा कर देंगे और उसके बाद ये टिफ़िन का हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा के बनाने के प्रोसीजर में चलते हैं। कढ़ाई हो या भगोना, चढ़ा के उसमें दो गिलास पानी डालेंगे, एक स्टैंड ऐसे रख लेंगे। एक नींबू का टुकड़ा डाल टुकड़ा डालने से कढ़ाई आपकी गर्म पानी से काली नहीं पड़ेगी। बीच में हमारी टिफ़िन को रख देंगे और इसको ढक्कन लगा देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको आधे घंटे से 40 मिनट के लिए पकने देंगे। ये भाप में बना हुआ bhapa Parwal दोस्तों सच में बता रही हूँ, इसकी स्वाद मसालेदार परवल की सब्ज़ी से बहुत ही अलग है। और रेसिपी भी कितनी इजी है ना। बस सावधानी से इसको निकालिए, तुरंत इसकी ढक्कन खोलने की कोशिश मत कीजिए। नींबू के वजह से देखिए कढ़ाई हमारी काली नहीं हुई है। तो बस दोस्तों इसको हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। टिफ़िन जब हल्की सी ठंडी हो जाएगी तो उसके ढक्कन भी आराम से खुल जाएगा। अभी खोल के दिखा रही हूँ, ये देखिए ये परवल की जो सब्जी है ना दोस्तों, ये बहुत ही लाजवाब होती है। मैं आपको चलिए निकाल के कटोरी में दिखाती हूँ। ये सब्जी आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। है ना बहुत इजी रेसिपी दोस्तों, तो आप लोग ट्राई कीजिए और मैं चलती हूँ, फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you.